हेलो आपके लिए लिकर आगे हो एक और किस्टम रोम कर विव और गाइज यह है लिनेज वेस 17.1 तो गैज चलो सबसे पहले चलते हैं अब आप फोन में और देख लेते हैं कुछ रोम की इंफोर्मेशन तो गैज यहां पर अंड्रोड वर्जिन 10 लेंज वर्जिन 17.1 लेंज लेवल आपको इलामा 9 देखने के लिए मिल जाती है और वेंडर सेक्योरिटी पैस लेवल भी आपको मिल जाता है दिसंबर दिसंबर 5 2019 जो की बहुत ओल्डे गई लगबख 6 months Google Play system update 10 और गाइज यहां पर आप करनल देख सकते हैं स्टॉक लेने जो इस करनल आपको देखने रहा है हो तो लेने जो 17.1 एंडुड क्यू फर्मियर पर बेस्ट है मतलब आपको रियल्मियोई एस बेस्ट चाहिए होगी पर उसका वेंडर आपको जरूरी नहीं है इस बार इसका इसका इस्टॉलेशन भी बहुत ईजी और मैंने सारे स्टेप्स डिस्क्रिप्शन में ल इसमें आपको बहुत ज़्यादा कस्टमाइज़ेशन ये फिचर देखने के लिए नहीं मिलते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका कैसा दिखता है तो यहां पर आपको डार्क थीम का उप्शन मिल जाता है टॉगल और इसमें एक चीज मिसेंगे हमारा फेवरेट जो डेटा स्विच टाइल है वह इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलता है गईज इसमें आपको लिनेर उसका ऑफिचर स्क्रीन रिकॉर्डर भी देखने के लिए मिल जाते पर आप उसके साथ इंटरनल और रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते तो यह बुरी बात है गीमर् प्लाइब हो जाता है गई अगर आप लॉंचर की पर लॉंग होल करते हो तो आपको स्टाइल्स और वालपेबर्स को उप्शिन देखने के लिए मिल जाते हैं लेने जो इसकी तरफ से सिस्टम एप्स की बात करें तो यह आपको क्वालकॉम वाला क्यामरा देखने के लिए बिल जाता है जिसमें आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो अप्टू 4K और यहां पर आप रहे सकते हैं इसकी सारी जो है अक्सेस कर सकते हो और गईस मैं अलक्स से यहां पर जीकाम भी इंस्ट्रॉल कर रखा है तो यहां पर आपको दिखा जीता हूं यह है आपको बता दो सारी सिस्टम आपको लेने जो इसकी तरफ से देखने के लिए मिल जाती है इस रोम में वोल्टी बहुत अच्छे से वरकेंगे पर आपको कहीं पर भी वोल्टी का जो आइकन वो इनेबल करने का उपशिन देखने के लिए नहीं मिलता है तो यहां पर आप देख सकते हैं SIM card का जो डिजाइन है वो एक बार स्टाइल में आ गया है लाफ राइट वाले तो आप इसके भी स्विच करके डेटा इनेबल कर सकते हो और वोल्टी यहां पर आप इनेबल कर सकते हो आपको option मिलता है पर कोई भी signal icon आपको स्टेटर बापर देखने के लिए न यहां से चलेंगे display settings के अंदर तो चलिए चलते हैं यहां से display settings में और कई यहां पर आपको बता दू dark theme तो already working आपको दिखाए दिया तक इस बाकी live display नाइड लाइट वगरा working मिल जाता है adaptive brightness वगएरा styles and wallpapers की बात कर लेते हैं पर तो आप custom themes apply कर सकते हो custom themes create कर सकते हो यहां से तो icon बगएर आप यहां पर चूछ कर सकते हो और accent color बहुत ज्याद अवलीबल नहीं है पर जितने हैं काफी है और यहां से icon जो shape बगएरा वह भी आप यहां से चूछ कर सकते हो उसके बाद अपना custom system icon create कर सकते हो custom theme create कर सकते हो और यहां पर आपको मिल जाता है clock customization और यहां पर ambient display पर जो clock आती है उसका style change कर सकते हो और यहां पर बार इस फिर से स्टाट हो गई है और यहां पर आपको वालपेपर को option देखने लिए मिल जाते हैं जो कि आपको मैंने अल्री बता दिया है यहां पर font size display size वगर का option देखने के लिए मिल जाता है कोई भी font style change करने का option आपको नहीं मिलता है lock screen display की बात करें तो guys यहां पर display media cover art वगरा lock screen message और notification hide का option आपको मिल जाता है और यहां से guys आप Translution notification background भी change कर सकते हो तो आपको दिखा जाता हो कि यह क्या होता है guys यहां पर lock screen पर जो भी notification आती उसका background होता है वो थोड़ा से Translution रहता है मिलता है पर अगर हम इसको बंद कर देते तो आपका जो background यहां पर आपको working मिलते हैं जैसे की double tap to wake और यहां पर हम बात कर लेते हैं वेव जैस्टर की तो यहां पर देख सकते की hand wave जैसर भी अच्छे से working मिल जाता है for calls enable कर सकते हो और यह जो system sounds वगएरा वो भी आप यहां से enable कर सकते हो गया से बात कर लेते हैं आप हम security की तो मैं आपको बता दू कि मैंने यहां आप ना जीए फ्लैश कर रगा था फिर भी हमें face lock देखने लिए कहीं पर भी नहीं मिलता है smart lock वगएरा मैं यहां पर आपको fingerprint sensor भले वर्किंग मिल जाता है तो कैसा काम करता है मैं आपको बता दिता हूं तो यहां पर हम डिस्प्ले को करते हैं lock और यहां पर fingerprint को करते हैं लॉक तो गैस फिंगर्प्रिंट जो है वह बहुत अच्छे से आपर वरक करता है इस आपको डिस्प्ले की completely lock होने के लिए सब्सक्राइब करते हो तो जिससे आप अपनी सारी एप उसे ट्रैक कर सकते हो कितनी देर आपने क्या यूश किया है चलते एक्सेबिलिटी में यहां पर मिलता है आपको एक बहुत शांदार ऑप्शन सारे अनिमेशन डिसेबल करने का तो रिमूब अनिमेशन को आप जैसे सब कुछ काम करेगा पर बैटरी का जिससे बहुत जादा सेव होती है अनिमेशन से यहां पर बटन की बात कर लेता है आपको पावर मेनु में कोई भी एडवांस रिस्टार को उप्शन दिखने के लिए नहीं मिलता है पर वो आपको डेवलपर ऑप्शन में दिखने के लि लक्तवर में तो यहां पर आपको बहुत जादा कस्टमाइज़ियन देखने के लिए स्टेट बास से अडिकन के लिए नहीं मिलता है पर क्योंस करने के लिए कोई अपर कोई रखडाउन करते हैं तो यह जो ब्राइट इस दिखता नहीं है वह प्लिटली उसको ओपने के बाद ही दिखता है पर यहां परॉप्शन है कि आप कब ने जाते हो ब्राइटने करने पर नॉर्मली ऑपिन करने पर क्यों प्लीटिली ओपने पर या फिर टो टोटली डिसीबल का आपको option देखने लिए मिल जाएगा जिसमें आप जम्टू क्यामरा वाला जेस्टर यूज कर सकते हो नविगेशन की बात करें तो टू बटन थ्री बटन और जो कम्प्लीट जेस्टर नविगेशन वाला वह भी यूज कर सकते हो और इसकी और पूजिशन वगेरा भी सब्सक्राइब कर सकते हो और यहां पर बार होता है तो बहुत अच्छी बात है अब यहां पर आपको बता दू डेवलपर और आपको क्या मिलता है तो जैसे कि मैं आप से बोल रहा था कि आपको यहां से नेबल करना पड़ेगा तो यहां से डेवलपर ऑप्शन के जस नीचे आपको अप्डेट्स का उप्शन मिलेगा जो कि वर्किंग नहीं मिलेगा आपको इस पर कोई अप्डेट नहीं आएगी क्योंकि एक ओफिश्यल रोम नहीं है जिब तक हमें लेंगर 17 का ओफिश्यल सपोर्ट नहीं मिल जाता तब तक यह यहां पर आपको CTS प्रोफाल्स मिल जाती है जिसकी वाज़े से आप बैंकिंग एप्स यूज नहीं कर पाऊँगे पर इसका भी फिक्स है मैं आपको एक वीडियो सेपरेटली बना कर बताऊंगा कि आपको यह जो सेफ्टी निट का है वो फिक्स कैसे करना है फॉल्स प्र ईंगरांocado की जिसके रहता है तो यहां पर प्लोबदर रहता है चल्दी विडियो कंते हैं के अपको श्रीइब्स इनेबल कर सकते हैं यहाइन एक पर प्युक मैच आपको खेखंग affect के लिए झाल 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 झाल